दोस्तों स्वागत है आपके अपने चैनल Civil Site Visit में। तो गाइस जैसे थोड़े दिन पहले मैंने वीडियो डाली थी कि बॉटम का लेवल कैसे चेक करते हैं, बॉटम होता क्या है, तो उसमें काफ़ी कमेंट आए थे कि सर बॉटम का तो चल गया पता, लेकिन हम Beam की shuttering कैसे करते हैं वो उस पर एक वीडियो लाओ। तो उसमें मैं टोटल प्रोसेस बताऊंगा आपको कि Beam की shuttering कैसे करते हैं। जो फ्रेशर होंगे, स्टूडेंट होंगे, उनके लिए इंपॉर्टेंट है। जो अभी साइट पे एक दो साल हो गया जिनको, तो वो काफ़ी थो, थोड़ा बहुत इसमें जानते होंगे। तो स्काफोल्डिंग के ऊपर कैसे shuttering करते हैं वो मैं आज आपको बताने वाला हूँ। तो सामने आप देख रहे हो हमारी स्काफोल्डिंग हुई है, थोड़ा पजल सा दिख रहा होगा आपको। ये बॉटम हो चुका है, बॉटम हो चुका है मतलब इसके ऊपर साइड में प्लेट मार के कॉलम Beam की shuttering हो जाएगी। अभी इस तरफ देख रहे हो आप, यहाँ हमारा shuttering का प्रोसेस चालू है। तो इसमें हुआ क्या है, क्या है आप सामने देख रहे हो, ये यू जैक है, मतलब ये चैनल है, पूरा चैनल देख रहे हो, चैनल उसमें रखा हुआ है। नीचे से जो ऐसे चार वो हाथ जैसा निकला है वो क्या है, यू जैक, उस पे चैनल मार देते हैं। यू जैक का क्या है, क्यों ऐसे मारा गया है, इसका यू जैक का फ़ायदा क्या होता है कि लेवल ऊपर नीचे हो जाता है। अगर बॉटम हमारा थोड़ा भी दस एम एम बीस एम एम ऊपर नीचे होगा वो इसके ईजिली हम कर सकते हैं, ठीक है। तो अभी मतलब एंगल डल गया। उसके बाद क्या होता है, जो बैटन होता है राफ्टर, उसको आपको 500-500 के स्पेसिंग पे मार देना है। मतलब मैक्सिमम आपको 500 पे रखना है, 500 से ज़्यादा दूर आपको नहीं होना चाहिए। देखो ये राफ्टर पूरा आ जाएगा, मतलब जो दो तीन बॉटम है उस पर कवर हो जाएगा। जैसे राफ्टर मार रहे हैं आप देख लो एक बार, फिर मैं आगे आपको बताता हूँ इसके बाद आपका प्रोसेस क्या रहेगा। तो जब 500-500 की स्पेसिंग पे राफ्टर डल जाता है, उसके बाद उसके ऊपर बॉटम आ जाता है, जैसे मैंने पहले वीडियो में दिखाया था। तो सिंपल फंडा क्या हुआ, नीचे स्काफोल्डिंग खड़ी कर देनी है जितने लेवल तक आपको चाहिए। उसके बाद लगा देना है जू जैक, यू जैक के ऊपर डाल देना है एंगल, एंगल के ऊपर हमारे राफ्टर आएंगे 500-500 की स्पेसिंग पे। उसके बाद डाल देना है अपने प्लाई का बॉटम। ये हो गया, इतना तक प्रोसेस आपको पता चल गया। उसके बाद क्या करना होता है, जो हमारा साइड में जगह बची होती है उसमें ये साइड बनाई जाती है साइड पे, तो साइड बना के साइड मार देनी है। तो ये हो गया Beam का हमारा टोटल प्रोसेस। तीन चार चीज़ें इसमें रहती हैं जो आपको ध्यान देनी होती है। जो राफ्टर स्पेसिंग पे मारना है, एक लेवल जो नीचे से स्काफोल्डिंग खड़े करके यू जैक पे लेवल मेंटेन करना है। एक बार ये बॉटम की साइड लग जाए, उसके बाद क्या होता है, और उसके बाद जो पोर्शन बचता है उसको या तो एम आई, जो हमारी एम एस की प्लेट होती है उससे ढक देते हैं या प्लाई से। तो ये हमारा टोटल प्रोसेस हो जाता है। उसके बाद हम भी बीच में रिंग डाल के Beam बांध देते हैं। तो ये हमारा Beam का प्रोसेस रहता है। तो गाइज़ अगर वीडियोस पसंद आ रही हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करो, वीडियोस को शेयर करो। Thank you so much.